फॉलो कर सकते हैं India's largest online learning app Unacademy पर। आपको करना क्या है, आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और आपको सिर्फ सर्च करना है Nitya Classes और आप पाएंगे हमारे ढेर सारे वीडियोस डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पर। तो दोस्तों आज ही फॉरवर्ड करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स को एक अच्छी लर्निंग के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यो हमारे YouTube channel Nitya Classes में। और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि UPTET जो है बार-बार घेरे में आ चुका है प्रश्नों के साक्ष्य को लेकर, प्रश्नों की बातों को लेकर, कभी पाँच प्रश्न, कभी दस प्रश्न, कभी बारह प्रश्न। लेकिन जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बनाया था आपको कि कोर्ट ने जो है बारह प्रश्नों के साथ साक्ष्य दाखिल किए गए हैं, उसके लिए जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि टीईटी 2018 गलत सवालों पर सचिव से किए गए तलब, सचिव जो है तलब कर लिए गए हैं, यानी इसमें थोड़ी सी सफलता हासिल हुई है। जिनके मार्क्स कुछ कम हैं उनको ये फ़ायदा इसका मिल सकता है। लेकिन पूरी न्यूज़ क्या है, चलिए पढ़ते हैं आगे। आठ प्रश्नों को विकल्प को दी गई चुनौती, कोर्ट ने बारह को सुनवाई। अब इसमें आठ प्रश्नों के विकल्पों को चुनौती दी गई है और कोर्ट ने बारह को सुनवाई रखी है। अब क्या रखी है सुनवाई, देखते हैं उसके बारे में। तो यहाँ देखते हैं प्रयागराज में लिखा हुआ है कि टीईटी 2018 में गलत सवाल पूछने को लेकर दाखिल याचिका पर हाई कोर्ट ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को तलब कर लिया है। अदालत ने उनको 12 दिसंबर को संबंधित पत्र के साथ व्यक्तिगत रूप से हाजिर होने के लिए निर्देश दिया। यानी 12 तारीख जो है अगली डेट मिली है। UPTET में जो बच्चे ने दा-, याचिका दाखिल की थी तो 12 तारीख उसको डेट मिल चुकी है उन लोगों को, जहां पर परीक्षा नियामक प्राधिकारी को बुलाया गया है कोर्ट में। इस मामले में कई याचिकाएं दाखिल की गई हैं जिनमें आठ प्रश्नों के विकल्प को चुनौती दी गई है। हिमांशु गंगवार और बयालीस अन्य तथा दूसरी कई याचिकाओं पर न्यायमूर्ति अजीत कुमार सुनवाई कर रहे हैं। अधिवक्ता सीमांत सिंह की दलील थी कि उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में अध्यापक भर्ती हेतु ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। इसकी अंतिम तिथि बीस दिसंबर है। इसमें वही लोग आवेदन कर सकते हैं जो टीईटी उत्तीर्ण हों। ऐसे में याचीगण के मामले में परीक्षा नियामक प्राधिकारी शीघ्र निर्णय लें। अब तो सबसे बड़ी बात यहाँ फंस जाती है कि अन्यथा याचीगण जो है वो आवेदन करने से वंचित रह जाएंगे। कोर्ट ने प्रकरण को गंभीरता देखते हुए सचिव को बारह दिसंबर तक तलब किया। अब यहाँ पर एक बात फंस सकती है कि कोर्ट सिर्फ फैसला दे सकता है कि ये प्रश्न याचियों के लिए ही माने जाएंगे या फिर ये प्रश्न सभी के लिए सार्वजनिक होंगे। इस पर अभी कोई भी टिप्पणी नहीं आई है कि ये प्रश्नों के जो उत्तर अगर सही होते हैं, जो याची केस लड़ रहे हैं सिर्फ उन्हें उसके आंसर मिलेंगे या फिर सभी को इसके अंक बराबर बांटे जाएंगे, ऐसा भी कुछ भी अनुमान नहीं है। आ, इसमें एक और बात देखिए, मान्य पुस्तकों को दिया साक्ष्य। अब यहाँ पर साक्ष्य भी दिए गए हैं। ये याचीगण के अधिवक्ता सीमांत सिंह का कहना है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी 2018 18 नवंबर को आयोजित की गई थी। 30 नवंबर को इसकी आंसर की जारी कर दी गई और 5 दिसंबर को परिणाम भी घोषित हो गया। आंसर की में दिए गए उत्तर को मिलान के बाद पता चला कि 8 प्रश्न ऐसे हैं जिनके वैकल्पिक उत्तर सही नहीं हैं। इनमें से 2 प्रश्नों को दो-दो विकल्प हैं, अन्य 6 प्रश्नों में भी जो विकल्प दिए गए हैं वो जवाब सही हैं नहीं है। कोर्ट के समक्ष सामान्य पुस्तकों के प्रस्तुत कर याचीगण की ओर से साक्ष्य दिए गए। इसी प्रकार से शिमला सिंह की याचिका में याचिका दावा था कि सीरीज ए के प्रश्न संख्या छियासठ के दो विकल्प सही हैं। याची ने सही उत्तर दिया है, मगर आंसर की में दूसरे विकल्प को सही माना गया है। याची कट ऑफ मार्क्स से में सिर्फ एक अंक पीछे है, यदि उसके उत्तर को सही माना जाए तो वह उत्तीर्ण हो सकती है। तो दोस्तों ये पूरी की पूरी न्यूज़ थी। बारह तारीख डेट है, अगली डेट जो है वो बारह तारीख है। बारह तारीख में क्या होगा, क्या बारह तारीख का निर्णय होगा, ये मैं आपको लेकर बताऊंगा बारह तारीख को। तब तक का वेट कीजिए। और दोस्तों अगर चाहते हैं अपडेट करना पल पल की तो अभी जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि न आपको सब चीज़ें समय से मिलती रहें। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलूंगा मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।